कृषि कानून को लेकर देश और प्रदेश में धरना जारी है। भारत बंद का आह्वान किया गया था, जिसके चलते किसान लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। हमारे साथ Uttar pradesh कृषि राज्य मंत्री लाखन सिंह राजपूत जी हैं, उनसे बात करते हैं। क्या कुछ कहेंगे इस मामले को लेकर? सर, किसान उग्र हो रहे हैं कृषि कानून वापस लेने को लिए। क्या कृषि कानून है जिनको वापस लेने की मांग कर रहे हैं और आखिर क्यों अब तक किसान सड़क पर उतरे हुए हैं?
देखिए, जो भी किसान बिल लोकसभा में पारित किया गया है और उसको राज्यसभा में पारित होकर माननीय राष्ट्रपति जी ने उसको स्वीकृति दे दी है, उस कानून बिल को लेकर विरोधी राजनीतिक दल किसानों के अंतर्गत भ्रांतियाँ फैला रहे हैं और उनको मिसगाइड कर रहे हैं, क्योंकि विरोधी राजनीतिक दल खास तौर से कांग्रेस, सपा, ये धरातल पर नहीं है। धरातल पर इनको किसान की जो डेवलपमेंट के लिए किसान को करना चाहिए, इन्होंने अपने कार्यकाल में कुछ भी किसान के लिए नहीं किया है। आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूरे भारत में एक किसान बिल लोकसभा में प्रेषित किया गया था और जिसको सहमत मिलने के बाद कानून का रूप ले लिया गया है। और उस किसान बिल में कहीं भी इस प्रकार का किसान किसान के अहित वाली कोई भी कोई भी धारा उसके अंतर्गत नहीं है कि जो भी उसमें कानून पास किया गया है वो किसानों के हित में पास किया गया है। और किसान जो लोग आंदोलित कर रहे हैं, आंदोलन आंदोलित हो रहे हैं और जिनके मिसगाइड होने से आंदोलन हो रहा है, उनका दोहरा राजनीतिक चरित्र बिल्कुल उजागर हो रहा है। और हमारे कई माननीय नेतागण ने इस बात पर विचार भी अपना वक्तव्य भी दिया है कि किसान को किसके माध्यम से उनको मिसगाइड किया जा रहा है। ख़ास तौर से कांग्रेस और समाजवादी पार्टी की ओर से किसानों को मिसगाइड करके उनको किया जा रहा है। किसान कोई भी आंदोलित नहीं है। और इस बीच में
लगातार लगातार मंत्री जी प्रदर्शन चल रहा है पूरे प्रदेश में और देश में, इसके लिए शासन की तरफ से क्या कुछ निर्देशित किया गया किसानों को?
देखिए, जो लगातार आंदोलन वहाँ बॉर्डर पर चल रहा है उसमें हमारे माननीय कृषि राष्ट्रीय कृषि मंत्री आदरणीय नरेंद्र जी तोमर, वो उनको वहाँ पर लगातार वार्ता में हैं और अपनी वार्ता से उनको किसान को पूर्णतया संतुष्ट भी कर रहे हैं। लेकिन विरोधी राजनीतिक दल उनको उकसाने के कारण वार्ता नहीं सफल हो पा रही है और आगे चल के निरंतर इस बात पर प्रयासरत हैं कि नौ तारीख को संभवतः अंतिम वार्ता हो जाएगी और उसमें किसानों का, देखिए, किसानों के हित में उन्होंने जो उसमें प्रोविजंस किए हैं वो MSP पर कहीं भी कोई विरोधाभास नहीं है। MSP हम लिख के भी देने को तैयार हैं। माननीय नरेंद्र मोदी, नरेंद्र जी तोमर जी ने, कृषि, राष्ट्रीय कृषि मंत्री ने अपना वक्तव्य दिया है कि हम उनको इस बात पर लिख के देने को भी तैयार हैं कि हम दे देंगे, कहीं भी अहित की कोई बात नहीं है। और एपीएमसी एक्ट में भी संशोधन किया गया है, जिसमें किसानों के हित में उन्होंने मार्केट खोल दिया गया है। पूरा, पूरे भारतवर्ष में अपना उत्पादन किसी भी जगह बेच सकते हैं जहां पर उनको अच्छा रेट मिल सकता है। एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में भी संशोधन किया गया है कि उनके खिलाफ इस प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। जो किसान अपने उत्पादन को कहीं भी भारतवर्ष के कोने में बेचें, वो उनका बेचने के लिए स्वतंत्र कर दिया
जो कृषि कानून, जो कृषि विरोधी कानून को लेकर प्रदर्शन हो रहा है, ये कानून वापस होंगे या फिर इनमें संशोधन किया जाएगा?
नहीं नहीं, देखिए, वापस होने की कोई स्थिति ऐसी नहीं है। माननीय नरेंद्र मोदी जी, वो नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में कृषि मंत्री आदरणीय नरेंद्र तोमर जी इस बात पर विचार कर रहे हैं और उसमें किसानों के हित में जो भी अच्छे उनके विचार आएंगे उस पर विचार किया जाएगा और उनको पूर्णतया किसानों को संतुष्ट करके कानून पास।
अभी तक जो किसान और सरकार के बीच की जो बात रही है वो विफल गई है, उसमें कोई निर्णय नहीं निकल पाया। क्या लगता है आपको नौ तारीख की जो बात होगी उसमें पूरा निर्णय निकलेगा, किसान सहमत होंगे इस बात को?
देखिए, पूर्ण वार्ता देखिए छः छः बार वार्ता हो चुकी है और उसमें ऐसा कोई निष्कर्ष नहीं आया है कि विफल वार्ता रही है। वार्ता सकारात्मक होती है और वार्ता पे हमारी सरकार, केंद्रीय सरकार उस पर गंभीरता से किसानों के हित में विचार कर रही है और किसानों के अहित में ऐसा कोई कानून में प्राविधान नहीं है। इस बात पर कोई बहस करने को विरोधी राजनीतिक तैयार नहीं है, क्योंकि पूर्व में जब इनकी सरकारें थीं तो ये भी MSP की बात करते थे और एपीएमसी एक्ट में जो संशोधन किया इसकी बात करते थे। आज हमने किसानों के हित में पारित कर दिया, तो इनको विरोध क्यों है? सिर्फ राजनीतिक इसलिए कि हमारे पास राजनीतिक कोई मुद्दा नहीं है उनके विरोधी राजनीतिक दलों के पास। जब विरोधी राजनीतिक दलों के पास कोई मुद्दा नहीं है तो फिर इस प्रकार का एक षड्यंत्र करके वो इस प्रकार का किसानों को मिसगाइड करके इस प्रकार का कुप्रचार कर रहे हैं, जिसका कोई जनता में कोई असर नहीं है। और आज Uttar pradesh पूरा भारत बंद करने का दिया है। भारत बंद में कोई भी किसान किसान इसको नहीं चाहता है कि भारत बंद रहे। और आज भी आ, आज हमारे जनपद में भी देखिए, पूरे Uttar pradesh में देखिए कि इस बंदी का कोई असर नहीं है जनता पर। पूरा मार्केट खुले हुए हैं और कोई नहीं चाहता, चूंकि उस कानून में ऐसा कोई विरोधाभासी कानून नहीं है जो किसानों के अहित में हो। कई इस प्रकार के सारे किसानों के हित में जितना हो सकता था उतना करेंगे और आगे भी उनसे वार्ता करेंगे।
तो बिल्कुल ये थे हमारे साथ कृषि राज्य मंत्री लाखन सिंह राजपूत जी, जो बता रहे थे जो किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, सड़कों पर उतरे हुए हैं, उनके पीछे राजनीतिक पार्टियों का षड्यंत्र है, जिसके चलते किसानों को उग्र किया जा रहा है और वो लगातार प्रदेश और देश में प्रदर्शन कर रहे हैं। Akshay Kumar Mishra, Newz World India, Auraiya.